दोस्तों, टाटा ने इस साल हमको बहुत सारे सरप्राइजेस दिए हैं, जिसमें सबसे पहला आपका था टाटा पंच ईवी को यहाँ पर लॉन्च किया गया। अभी उस गाड़ी के प्राइसेस वगैरह भी सब कुछ आ चुके हैं और वहाँ पर हमें बहुत ज़बरदस्त क्लास अपार्ट फीचर्स देखने को मिले। अब उसके साथ साथ ये भी स्पेकुलेशन हो रहे थे कि टाटा पंच का FACELIFT कब आएगा, उसमें क्या क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे, जिसके ऊपर मैंने भी वीडियोस बनाई थी। अब आज की डेट में दोस्तों, टाटा ने भारत मोबिलिटी एक्सपो में भी आपकी टाटा कर्व को दिखाया। फाइनली जो आपका प्रोडक्शन बेस्ड वेरियंट होगा, उसके साथ साथ नेक्सॉन सीएनजी को भी वहाँ पर शोकेस किया। अब यहाँ पर एक जो इंपॉर्टेंट अपडेट है हम सभी को नए साल में जो जानना चाहिए वो ये कि टाटा पंच के प्राइसेस जो हैं वो बढ़ चुके हैं। अभी FACELIFT का तो कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन अगर आप एक आइडिया लेना चाहते हो कि पंच FACELIFT में आपको क्या कुछ करके देखने को मिलेगा तो मेरे चैनल पर आप ज़रूर जाकर उसको देख सकते हो। दोस्तों, अब मैं आपसे बात करने वाला हूँ टाटा पंच के बारे में, कितने पैसे बढ़े हैं, किस वेरिएंट के बढ़े हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। इस गाड़ी में क्या कुछ करके आपको देखने को मिलता है, इसमें क्या इंजन आता है, क्या उसके स्पेक्स हैं, ये सारी बातें मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि टाटा मोटर्स ने अपनी सारी गाड़ियों के पैसे बढ़ाए हैं और ये आपके फरवरी 2024 से लागू हुए हैं। अब यहाँ पर आपको इस गाड़ी के अंदर सत्रह हज़ार रुपए का इंक्रीमेंट देखने को मिला है और उसके साथ साथ अब ये गाड़ी आपकी छह लाख तेरह हज़ार रुपए शोरूम से स्टार्ट हो जाती है। आपके इस गाड़ी के अंदर आपको प्योर एडवेंचर अकम्प्लिश्ड और क्रिएटिव वेरिएंट देखने को मिलता है और यहाँ पर अगर इसके एंट्री लेवल वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पर इसमें आपको तेरह हज़ार रुपए का इंक्रीमेंट देखने को मिला है। लेकिन ज़्यादातर वेरिएंट्स में दस हज़ार रुपए का इंक्रीमेंट देखने को मिला है और सबसे ज़्यादा जो इंक्रीमेंट हुआ है वो आपका सीएनजी वाले वेरिएंट्स में हुआ है, जो कि सत्रह हज़ार रुपए महँगे हो गए हैं। अब यहाँ पर अगर आपको इसका एंट्री लेवल वेरिएंट लेना था तो वहाँ पर तेरह हज़ार रुपए आपको ज़्यादा देने को मिलेंगे। उसके अलावा नॉर्मल वेरिएंट्स पर दस हज़ार और सीएनजी वाले पे सत्रह हज़ार, ठीक है? तो अब इसके हिसाब से आप अपना प्लान कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि सीएनजी वाले वेरिएंट के सत्रह हज़ार रुपए क्यों बढ़ाए गए हैं, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा डिमांड में है। जो चीज़ सबसे ज़्यादा डिमांड में होती है, वहाँ पर उसके प्राइस डेफिनेटली कंपनी प्रॉफिट्स के लिए इंक्रीज करती ही करती है। दोस्तों, यहाँ पर इस गाड़ी के अंदर आपको डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, बूट स्पेस भी देखने को मिल जाती है और माना यह जा रहा है कि कुछ टाइम में ये गाड़ी आपको सीएनजी के साथ ऑटोमेटिक टेक्नोलॉजी के साथ भी देखने को मिलेगी। टाटा ने पहली बार इंडिया में ईएमटी टेक्नोलॉजी को लॉन्च किया सीएनजी के साथ में टाटा के टिगोर और टियागो में। अब यहाँ पर दोस्तों अगर इसके इंजन स्पेक्स की बात करें तो यहाँ पर आपको 1200 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, जो कि आपका कंपनी फिटेड सीएनजी ऑप्शन के साथ में आता है, जो आपका 84 बीएचपी की पावर और 113 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क बनाता है पेट्रोल में। और सीएनजी की अगर मैं बात करूँ तो 72 बीएचपी की पावर और 103 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क बनाता है आपका सीएनजी में। यहाँ पर ये गाड़ी आपको मैनुअल और एएमटी ट्रांसमिशन के साथ में देखने को मिलती है। इस प्राइस हाइक के बारे में आपके क्या व्यूज़ हैं, आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। और क्या प्राइस हाइक होने के बाद में अगर आप इस गाड़ी को लेने का प्लान कर रहे थे तो क्या आपके डिसीज़न में कोई चेंज आएगा, वो भी शेयर कीजिएगा। Thank you so much for watching this video. Bye bye, take care of yourself and remember दोस्तों, always drive safe. Bye bye.